नमस्कार दोस्तों कल हमने देखा कि किस तरह से अनुपमा पूली के दिन अपने द्वारा किये गे विभार के लिए सबसे माफी मांगती है लेकिन सब लोग उसे कहते कि उसने अच्छा ही किया और अच्छा हुआ कि उसने अपना दिल हलका कर लिया और आगे सब लोग मिलकर पिकनिक पर जाने का प्लान बनाते हैं तो आज के अपिसोड की शुरुआत नंदनी ने परिवार की चुट्टी के बारे में जानने से की पाकी नंदनी को बताती है कि वें सबी चुट्टी पर जा रहे हैं नन्नी कहती है कि ये तो अच्छा है क्योंकि सबी को एक बदलाव और विशेश रूप से वन्राज और अनुपमा को इसकी आवश्यक्ता है केबल अनुपमा और वन्राज के लिए पाकी कहती है कि लीला ने उनके लिए एक स्पेशल यात्रा की योजना बनाई है क्योंकि वो उम्मीद कर रही है कि इस छुट्टी के साथ अनुपमा और वन्राज एक साथ हा जाएंगे उसने ये भी कहा कि लीला अभी भी उम्मीद कर रही है कि वन्राज और अनुपमा तलाग का विचार भी छोड़ देंगे कावया पाकी की पूरी बात को अनसुना कर देती है लेकिन पिकनिक के बारे में जान लेती है वो नंदनी से पिकनिक के बारे में पूछती है नंदनी कावया को विस्तार देने से इंकार कर देती है कावया को लगता है कि वो शाह पर भरोसा नहीं कर सकती क्योंकि वो उसे वनराज से अलग करने की कोशिश कर रही है वहां राखी कावया की बात को याद करती है और चिंता करती है कि अगर कावया किंजल की सास बन गी तो क्या हो जाएगा वो कहती है कि अनुपमा खिंजल का काम करती है और उसे बेटी की तरह प्यार भी करती है राखी ने लीला को बुलाया और काव्या के बारे में चर्चा की वो लीला के साथ अपनी चिंता साजा करती है और कहती है कि काव्या घर तोड़ने के लिए कुछ भी कर सकती है लीला आगे कहते हैं कि वैसा कभी नहीं होने देगी दूसरी तरफ काव्या ने पिकनिक के बारे में बनराज से पूछा बनराज कहते हैं कि लीला और हस्मुक उसे चुट्टी पर जाने की मांग कर रहे हैं और वो कहता है कि वो लीला और हस्मुक को परिशान नहीं कर सकता कावया वनराज से कहती है कि तलाक होने तक वो कुछ भी कर सकता है लेकिन उसके बाद वो उसे कुछ भी नहीं करने देगी वन्राज अपना तलाग का पेपर देखता है और उसे लगता है कि उसे तो खुश होना चाहिए लेकिन वो परिशान क्यूं हो रहा है आगे लीला और शाप पिकनिक के लिए तैयार हो जाते हैं लीला और पाकी वन्राज और अनुपमा के लिए भगवान से प्रातना करते हैं वो भगवान से अनुपमा और वन्राज को हमेशा साथ रखने के लिए कहते हैं पाकी चुट्टी पर जाने के लिए उत्साहित हो जाती है लीला अनुपमा को लेकर आती है, अनुपमा ने सूट और सलवार पहन कर रखा हुआ है, इसलिए वो थोड़ी शरम महसूस करती है लीला और हस्मुक अनुपमा से पूछते हैं कि वो इतना क्यों शर्मा रही है और अनुपमा लीला के पीछे चिप जाती है अनुपमा को देखकर वनराज मुस्कुरा उठता है वो अनुपमा की तारीफ करता है Flashback में अनुपमा सोचती है कि कैसे वनराज ने उन्हें सूट या Maxi Dress पहनने से प्रतिबंदित किया था अनुपमा वन्राज से पूछती है कि वो पहले तो इसे पसंद नहीं करता था जब वो सूट और सलवार पहनने के लिए उससे आगरा करती थी वन्राज अनुपमा को जवाब देते हुए कहते हैं कि समय के साथ लोग भी बदल जाते हैं आगे लीला और पाखी वन्राज और अनुपमा को बाइक पर जाने के लिए कहते हैं अनुपमा और वन्राज थोड़ा जिजगते हैं लेकिन जब लीला जोर देती है तो वन्राज अनुपमा को बाइक पर ले जाने के लिए तयार हो जाते हैं एक बाइक पर वन्राज और अनुपमा को देखकर काव्या हेरान रह जाती है। इसी बीच में पाखी कार पंचर कर देती है ताकि उन्हें पिकनिक स्थल पर पहुँचने में देर हो जाए। अनुपमा और लीला के बारे में सोचकर लीला और पाखी खुश हो जाते हैं। बाद में अनुपमा और वन्राज अपने सुनहरे पुराने दिनों को याद करते हैं। वन्राज ने अनुपमा से उसे कफ के पकड़ने के लिए कहा। काव्या अन्पमा और वंगाज को फोन करने की कोशिश करती है लेकिन उन तक नहीं पहुँच पाती वो निशकर्ष निकालती है कि वंगाज उससे बच्चों की कोशिश कर रहा है और इसी के साथ हमारा आज का एपिसोग खतम हो जाता है तो अगर आप चाहते हैं कि ऐसी अफडिशन लगातार आपको मिलती रहें तो आप मारी यूट्यूब चानल दैनिक उजाला को जरूर लाइक और सब्सक्राइब करें और अगर आप चाहें तो हमें फेस्बुक पे भी फॉलो कर सकते हैं अरिके विल इतना ही आप जुड़े रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं दैनिक उजाला